Narayan kawach का उपदेश। राजा परीक्षित ने पूछा, भगवान देवराज इंद्र ने जिससे सुरक्षित होकर शत्रुओं की चतुर्णी सेनाओं को खेल खेल में अन्यासी जीतकर त्रिलोक राजलक्ष्मी का उपभोग किया, आप उस Narayan kawach को मुझे सुनाइए और यह भी बतलाइए उससे सुरक्षित होकर रणभूमि में किस प्रकार आक्रमणकारी शत्रुओं पर विजय प्राप्त करी। श्री शुकदेव जी ने कहा, परीक्षित, जब देवताओं ने विश्व रूप को पुरोहित बना लिया, जब देवताओं ने विश्वरूप को पुरोहित बना लिया, तब देवराज इंद्र के प्रसन्न करने पर विश्वरूप ने उन्हें Narayan kawach का उपदेश किया। तुम एकत्रित होकर उसका श्रवण करो। विश्वरूप ने कहा, देवराज इंद्र, भय का अवसर उपस्थित होने पर Narayan kawach धारण करके अपने शरीर की रक्षा कर लेनी चाहिए। उसकी विधि यह है कि पहले हाथ पैर धोकर आचमन करे, फिर उत्तर मुंह बैठ जाए, उसके बाद कवच पर ध्यान और कुछ ना बोलने का निश्चय करके पवित्रता से ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय और, और ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इन मंत्रों द्वारा हृदय आदि अंग्यास द्वारा का न्यास करें। पहले ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, पहले ओम नमो नारायणाय इस अक्षर मंत्र के ओम आदि आठ अक्षरों का क्रमश पैरों, घुटनों, जांघों, पेट, हृदय, वक्षस्थल, मुख और सिर से न्यास करें। अथवा पूर्वोक्त मंत्र के मकार से लेकर ओंकार पर्यंत आठ अक्षरों का सिर से आरंभ करके उन्हीं आठ अंगों में विपरीत क्रम से न्यास करें। तदनंतर ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस द्वादशाक्षर मंत्र के ओम आदि बारह अक्षरों का दाएँ तर्जनी तक, बाएँ तर्जनी तक दोनों हाथों के आठ उंगलियाँ और दोनों अंगूठों को दो दो गांठों से न्यास करें। फिर ओम विष्णुवे नमः, ओम विष्णुवे नमः, ओम विष्णुवे नमः, ओम विष्णुवे नमः। इस मंत्र के पहले अक्षर ओम का हृदय में, वी का ब्रह्मरंध्र में, शाह का भौं के बीच में, रा का चोटी में, वे का दोनों नेत्रों में और ना का शरीर की सब गांठों से न्यास करें। तदनंतर ओम मास्त्राय फट कहकर दिगंत करें। इस प्रकार न्यास करने की विधि को जानने वाला पुरुष मंत्र स्वरूप हो जाता है। उसके बाद समग्र ऐश्वर्य, धर्म, यश, लक्ष्मी, ज्ञान और वैराग प्रपूर्ण इस देव भगवान का ध्यान करें और अपने को भी तदनुरूप चिंतन करें। तत्पश्चात विद्या, तेज और तप स्वरूप इस कवच का पाठ करें। भगवान श्री हरि गरुण जी की पीठ पर अपने चरण कमल रखे हुए हैं। अणिमा आदि आठों सिद्धियाँ उनकी सेवा कर रही हैं। आठ हाथों में शंख, चक्र, ढाल, तलवार, गदा, बाण, धनुष और पास फंदा धारण किए हुए वे ही ओंकार स्वरूप प्रभु सब प्रकार से, सब ओर से मेरी रक्षा करे रक्षा करे रक्षा करे रक्षा करे। मत्स्य मूर्ति भगवान जल के भीतर जल जंतुओं से और वरुण के पास से मेरी रक्षा करे। माया से ब्रह्मचारी का रूप धारण करने वाले वामन भगवान स्थूल पर और विश्वरूप श्रीविक्रम भगवान आकाश में मेरी रक्षा करें, जिनके घोर अट्ठास से सब दिशाएँ गूंज उठती थी और गर्भवती दैत्य पत्नियों के गर्भ गिर गए थे। वे दैत्य युतपतियों के शत्रु भगवान नरसिंह किले, जंगल, रणभूमि आदि विकट स्थानों में मेरी रक्षा करें। अपनी डाढ़ों पर पृथ्वी धारण करने वाले यज्ञमूर्ति वराह भगवान मार्ग में परशुराम जी पर्वतों के शिखरों पर और लक्ष्मण जी सहित भरत के बड़े भाई भगवान रामचंद्र प्रवास के समय मेरी रक्षा करें। भगवान नारायण मारण मोहन आदि भयंकर विचारों सब प्रकार के प्रमादों से मेरी रक्षा करें। ऋषि शेष नर्व गर्व से योगेश्वर भगवान दत्तात्रेय योग के विघ्नों से और त्रिगुणापति भगवान कपिल कर्म बंधनों से मेरी रक्षा करें। परम ऋषि संत कुमार कामदेव से हयग्रीव भगवान मार्ग में चलते समय देवमूर्तियों को नमस्कार आदि ना करने के अपराध से देव ऋषि नारद शिव प्रधा से और भगवान कच्छप सब प्रकार के नरकों से मेरी रक्षा करे। भगवान धनवंतरी कुपस्ते जितेंद्र भगवान शब्देव सुख दुख आदि भयदावक दंदों से यज्ञ भगवान लोकपवाद से बलराम जी मनुष्य कुछ कष्टों से और श्री शेष जी क्रोधवश नामक सर्पों के गढ़ों से मेरी रक्षा करें। भगवान श्री कृष्ण द्वैपायन व्यास जी अज्ञान से तथा बुद्ध देव पाखंडियों और प्रमाद से मेरी रक्षा करे रक्षा करें।
धर्म रक्षा के लिए महान अवतार धारण करने वाले भगवान कलिक पाप बहुल कलिकाल के दोषों से मेरी रक्षा करे। प्रातः काल भगवान केशव अपनी गदा लेकर कुछ दिन चढ़ाने पर भगवान गोविंद अपनी बांसुरी लेकर, दोपहर पहले भगवान नारायण अपनी तीक्षण शक्ति लेकर और दोपहर को भगवान विष्णु चक्रा सुदर्शन लेकर मेरी रक्षा करे। तीसरे पहर में भगवान मधुसूदन अपना प्रचंड धनुष लेकर मेरी रक्षा करे। सायकाल में ब्रह्मा आदि त्रिमूर्तधारी माधव सूर्य के बाद ऋषिकेश। अर्धरात्रि के पूर्व तथा रात्रि के समय अकेले भग, भगवान पद्मनाभ मेरी रक्षा करे। रात्रि के पिछले पहर में श्री वत्सल श्री हरि उषा काल में खड़गधारी भगवान जनार्दन मेरी रक्षा करे। सूर्यदेव से पूर्व श्री दामोदर और संपूर्ण संध्याओं में काल मूर्ति विश्वेश्वर मेरी रक्षा करे। सुदर्शन आपका आकार चक्र रथ के पहिए की तरह है। आपके किनारे का भाग प्रलय का अग्नि के समान अत्यंत तीव्र है। आप भगवान की प्रेरणा से सब और घूमते रहते हैं, जैसे आग वायु की सहायता से सूखे घास फूस को जला डालती है, वैसे ही आप हमारी शत्रु सेनाओं को शीघ्र से शीघ्र जला दीजिए जला दीजिए। कोमादि की गदा आपसे छूटने वाली चिंगारी स्पष्ट वज्र के समान असहाय। आप भगवान अजित की प्रिय है, मैं उनका सेवक हूँ, मैं उनका दास हूँ, मैं उनका सेवक हूँ, मैं उनका दास हूँ। इसलिए आप कुष्मांड, विनायक, यक्ष, राक्षस, भूत और प्रेतादि ग्रहों को अभी कुचल डालिए कुचल डालिए तथा मेरे शत्रुओं को चूर चूर कर दीजिए। शंख श्रेष्ठ आप भगवान कृष्ण के फूकने से भयंकर शब्द करके मेरे शत्रुओं का दिल दहला दीजिए। तुधान परमात प्रेत, मृतिका, पिशाच तथा ब्रह्म राक्षस आदि भगवान प्राणियों को यहाँ से झटपट भगा दीजिए भगा दीजिए। भगवान की प्यारी तलवार, आपकी धार बहुत तीक्ष्ण है। आप भगवान की प्रेरणा से मेरे शत्रुओं को छिन्न भिन्न कर दीजिए। भगवान की प्यारी ढाल, आप में सैकड़ों चंद्रकार मंडल हैं। आप आप दृष्टि पापात्मा शत्रुओं के आँखें बंद कर दीजिए, उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए। शूर आदि ग्रह धूम केतु पुच्चल तारे आदि केतु दुष्ट मनुष्य सर्प आदि रेंगने वाले जंतु, दाढ़ों वाले हिंसक पशु भूत प्रेत आदि तथा पापी प्राणियों से हमें जो जो भय हो, जो जो हमारे मंगल के विरोधी हैं, जो जो हमारे मंगल के विरोधी हुए सभी भगवान का नाम रूप तथा आयुधों का कीर्तन करने तत्काल नष्ट हो जाए। बरद रथंतर आदि सोमदियो स्तोत्रों से जिनकी स्तुति की जाती है, वे वेद मूर्ति भगवान गरुड़ और विष्णु जी अपने नामोच्चारण के प्रभाव से हमें सब प्रकार की विपत्तियों से बचाएँ। श्री हरि का नाम रूप वाहन आयुध और शेष पाषाण हमारी बुद्धि इंद्रिया मन और प्राणों की सब प्रकार के आपत्तियों से बचाए। जितना भी कार्य अथवा कारण रूप जगत है वह वास्तव में भगवान ही है। इस सत्य के प्रभाव से हमारे सारे उपद्रव नष्ट हो जाएँ। जो लोग ब्रह्मा और आत्मा की एकता का अनुभव कर चुके हैं उनकी दृष्टि में भगवान का स्वरूप समस्त विकल्पों भेदों से रहित है, फिर भी वे अपनी माया शक्ति के द्वारा भूषण आयुध और रूप नामक शक्तियों को धारण करते हैं। यह बात निश्चित रूप से सत्य है। इस कारण सर्वज्ञ सर्वव्यापक भगवान श्री हरि सदा सर्वत्र सब रूपों से हमारी रक्षा करें, जो अपने भयंकर अट्टाहास से सब लोगों को भय को भगा देते हैं और अपने तेज से सबका तेज ग्रस्त कर लेते हैं। वे भगवान नरसिंह दिशा विदिशा नीचे ऊपर बाहर भीतर सब ओर से हमारी रक्षा करें। देवराज इंद्र, मैंने तुम्हें यह Narayan kawach सुना दिया है। इस कवच को तुम अपने आप को सुरक्षित कर लो, बस फिर तुम अनायास ही सब दैत्य युद्धपतियों को जीत लोगे। इस Narayan kawach को धारण करने वाला पुरुष जिसको भी अपने नेत्रों से देख लेता है अथवा पैरों से छू देता हुआ तत्काल समस्त भयों से मुक्त हो जाता है। जो पुरुष इस वैष्णवी विद्या को प्राप्त कर लेता है उसे राजा, डाकू, प्रेत, चाहे और बाघ आदि हिंसक जीवों से कभी किसी प्रकार का भय नहीं होता। देवराज, प्राचीन काल की बात है, एक कोश की गोत्री ब्राह्मण ने इस विद्या को धारण करके योग धारण में अपना शरीर मरुभूमि में त्याग दिया, जहां उस ब्राह्मण का शरीर पड़ा था। उसके ऊपर से एक दिन गंधर्वराज चित्ररथ अपनी स्त्रियों के साथ विमान पर बैठकर निकले। वहां आते हुए नीचे के सिर के विमान से पृथ्वी पर गिर पड़े। इस घटना से उनके आश्चर्य की सीमा न रही। जब उन्होंने वक्लियों मुनियों को बतलाया कि यह Narayan kawach धारण करने का प्रभाव है, तब उन्होंने ब्राह्मण देवता उस ब्राह्मण देवता की हड्डियां ले जाकर पूर्वाहिनी सरस्वती नदी में प्रवाहित कर दिया और स्नान करके अपने लोक को चले गए। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, जो पुरुष इस Narayan kawach को समय पर सुनता है और जो आदर पूर्वक इसे धारण करता है, उसके सामने सभी प्राणी आदर से झुक जाते हैं और वह सब प्रकार के भयों से मुक्त हो जाता है। सतकुत इंद्र ने आचार्य विश्वरूप को यह नारायण वैष्णवी विद्या प्राप्त करके रणभूमि में असुरों को जीत लिया और त्रिलोक राज लक्ष्मी का उपभोग करने लगे। ओम नमो नारायणाय, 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 ओम नमो नारायणाय। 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 ओम उग्र वीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। ओम उग्र वीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। ओम उग्र वीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। ओम उग्र वीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। ओम उग्रवीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। ओम उग्रवीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। ओम उग्रवीर महाविष्णु जलवंसतो मुखम नरसिंह भीषण भद्र मृत्युम मृत्युम नमः। वासुदेव सर्वम वासुदेव सर्वम वासुदेव सर्वम। ब्रह्म ज्ञान महान ज्ञान, मोक्ष मुक्ति का ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान, स्वयं के स्वरूप में स्वयं का दर्शन, यही ब्रह्म ज्ञान है, यही महान ज्ञान है। गाय, गंगा, गायत्री, जल, जंगल और ज़मीन, इस धरा के मूल प्राण तत्व हैं। इनकी रक्षा, इनकी सुरक्षा प्रत्येक जीव का कर्तव्य है, प्रत्येक मनुष्य का कर्तव्य है। मैं ब्रह्म ऋषि, महर्षि, BADRi Vishal पराशर, योगी श्री आपको प्रणाम करता हूँ, नमस्कार करता हूँ। आपके हृदय रूपी मंदिर में विराजमान परब्रह्म परमेश्वर, ईश्वर को मैं, सर्वेश्वर को, परमात्मा को प्रेम सहित कृतज्ञता के साथ मैं प्रणाम करता हूँ। कृपया मेरा प्रणाम, नमस्कार स्वीकार करें। साधु साधु, नमो नमः नमो नमः, जय हो जय हो जय हो। जय श्री ओम जय आदि सनातन, जय श्री ओम जय आदि सनातन, जय श्री ओम जय आदि सनातन। ब्रह्म ज्ञान, महान ज्ञान, मोक्ष मुक्ति का ज्ञान स्वयं के स्वरूप में स्वयं का दर्शन, यही ब्रह्म ज्ञान है, यही महान ज्ञान है। स्वयं के स्वरूप में स्वयं की ज्योति का दर्शन, स्वयं के हृदय रूपी मंदिर में परम ब्रह्म परमेश्वर परम तत्व का दर्शन। वो परमात्मा कहीं बाहर नहीं है, वासुदेव सर्वम सब जगह मौजूद है। शुद्ध ज्ञान, मोक्ष मुक्ति का ज्ञान, ब्रह्म ज्ञान, सत को जाने। ओम भू भुव स्व नमः, ओम भू भुव स्व नमः। सीताराम, जय जय श्री राम। मैं ऋषि पुत्र, पराशर ऋषि की संतान, पराशर ऋषि का वंशज, पराशर ऋषि का डीएनए, पराशर ऋषि का गोत्र। आपको ब्रह्म मुख से, ब्रह्मा के मुख से, ब्राह्मण ब्रह्मा का मुख होता है, क्षत्रिय ब्रह्मा की भुजाएँ होती हैं, वैश्य ब्रह्मा का पेट होता है, उदर होता है, और शूद्र ब्रह्मा के चरण होते हैं। जाति कोई जाति एक ही है, सिर्फ़ मानवता, मानवता, मानव की जाति ही जाति है। कहने का मतलब है एक ही जाति एक नाम जीव की जाति होती है। समस्त जीव परमात्मा के अंश हैं और हम भी परमात्मा के अंश हैं, ना कोई छोटा ना कोई बड़ा। हमारी जाति क्या है? जीव जाति है, जीव की जाति। हम सभी जीव हैं, अलग अलग योनियों में विराजमान है, अपने अपने कर्म कर रहे हैं इस कर्म भूमि पृथ्वी लोक पे। परमात्मा ने भेजा है हमारे कर्मों के अनुसार प्रबंध कर। क्यों ना हम अच्छे कर्म करके हम उन्नति करें, परमात्मा की ओर बढ़े, सत पे चलें। कोई छोटा कोई बड़ा नहीं होता, कोई वर्णों से ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र नहीं होता है, कर्मों से होता है, अपने ज्ञान से होता है। ये समझ लीजिए। जाति और धर्म एक ही है, प्रेम प्रेम प्रेम, ब्रह्म ज्ञान, महान ज्ञान, मोक्ष मुक्ति का ज्ञान। मैं ब्रह्मनिष्ठ संत, साधु संत महात्मा आपको ब्रह्म ज्ञान का उपदेश कर रहा हूं। इसको हृदय रूपी मंदिर में धारण करें। सीताराम जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय।